नमस्कार, आप Bharat Live देख रहे हैं। लोकसभा का मानसून सत्र शुरू होने वाला है, लेकिन इस बीच हम आपको बता दें कि पिछले दिन सर्वदलीय बैठक हुई जिसमें Bihar के सभी पार्टी सहित देश के सभी पार्टियों को आमंत्रित किया गया था। यानी सीधा सीधा ये कहें तो प्रधानमंत्री मोदी सर्वदलीय बैठक के माध्यम से यह संदेश देना चाहते थे कि आगे सदन में जो कुछ भी होगा वह देश हित में होगा। लेकिन आपको पता है देश में किसान आंदोलन लगातार कई सम, कई महीनों से चलता आ रहा है। अब किसान आंदोलन को लेकर सरकार की कोई रुचि नहीं है, लेकिन किसानों का यह कहना है कि जब तक हमारी मांगे नहीं मानी जाएंगी तब तक किसान आंदोलन चलेगा। अब केंद्र सरकार के सामने कई अन्य समस्या भी है, जो एक किसान आंदोलन है जिसका जिक्र हमने पहले भी किया था। आपको बता दें कि किसान आंदोलन लंबे समय से चलता आ रहा है, पूरे देश में कई स्थानों पर किसान अभी भी डटे हुए हैं। अब इसके बाद केंद्र सरकार के सामने एक और बड़ी समस्या है, कोरोना महामारी को लेकर जो तीसरी लहर आने वाली है उसको लेकर, वैक्सीनेशन को लेकर कई जगह से ऐसी भी खबरें आई कि वैक्सीनेशन की सुविधा नहीं है, वैक्सीनेशन के लिए वैक्सीन उपलब्ध नहीं है, जिसकी वजह से वैक्सीनेशन होने में परेशानी हो रही है। कई जगहों पर तो लोग ने, लोगों ने, वहां के स्थानीय लोगों ने वैक्सीनेशन टीम को भगा दिया, यानी लोगों को जन जागरूक करना अभी भी पड़ रहा है, क्योंकि जिस तरीके से कोरोना के खौफ को लेकर लोगों में एक भ्रम सा पैदा हो गया है वैक्सीनेशन को लेकर, उसके बाद इस तरह की समस्याएं सामने आ रही है। और केंद्र सरकार के सामने एक और बड़ी समस्या महंगाई है। महंगाई के मुद्दे पर केंद्र सरकार सदन में घिर सकती है। हो सकता है कि सदन में इसको लेकर नोकझोंक हो, सदन को स्थगित करना पड़े, क्योंकि जिस प्रकार से कांग्रेस ने पूरे देश में महंगाई को लेकर जो मुद्दा बनाया है, आंदोलन छेड़ा, आपने देखा था पटना में भी महंगाई के मुद्दे को लेकर कांग्रेस लगातार प्रदर्शन कर रही है। वहीं राजद की तरफ से कल भी प्रदर्शन किया गया था महंगाई को लेकर, तो केंद्र सरकार के सामने बड़ी समस्या महंगाई भी है। अब इसी बीच Bihar के दो सांसद हैं, एक Lalan Singh और एक RCP सिंह, जो दोनों लोग आमने सामने होंगे। मानसून सत्र को लेकर ये दोनों लोग आमने सामने होंगे। हालांकि जब से मंत्री बने हैं RCP सिंह, तब से वो Lalan Singh के सामने नहीं आए हैं। आपको बता दें कि पिछले दिन कार्यकारिणी की बैठक भी हुई वर्चुअल रूप से, लेकिन उसमें Lalan Singh शामिल नहीं हुए थे।
Lalan Singh मंत्रिमंडल में शामिल नहीं हुए, इसके बाद खासा नाराज बताए जा रहे हैं। वहीं RCP सिंह की बात करें तो उन्होंने पद छोड़ने की बात तक कह दी है। अब देखना यह होगा कि आज दोनों लोग अगर आमने सामने होते हैं सदन के मानसून सत्र में, जिस प्रकार से ये दोनों लोग आमने सामने होंगे तो क्या कुछ देखने को मिलता है ये हम आपको बताएंगे, क्योंकि जिस प्रकार से वो दोनों लोगों के बीच नोकझोंक चल रहा है, जेडीयू पार्टी में घमासान मचा हुआ है, दोनों लोग अलग अलग मुद्दे पर, दोनों लोग अलग अलग एजेंडा पर अपने अपना अपना कुनबा बनाए हुए हैं। तो इस स्थिति में वो दोनों की मुलाकातें क्या कुछ नया रंग लाती है, यह देखने वाली बात होगी। लेकिन आप बने रहिए हमारे साथ, जो कुछ भी अपडेट होगा हम आपको देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।